ये दास्ता है एक ऐसे कलाकार की जिसने सिविल इंजेनियर बनना था लेकिन इसने तो फिल्म में बनाने शुरू कर दी और फिर सूपरस्टार शारुखान को भी खोज निकाला नाम है इनका लेख टंडन जन्म हुआ 13 फरवरी सन 1929 में इनके पिता का नाम फखीर चंग टंडन जो की महान अभिनेता पृत्विराज कपूर के बच्पन के दोस्त थे ये दोनों खाल सा हाई स्कूल में पढ़ते थे जो की अब पाकिस्तान में है लेख टंडन ने आगे जाकर बड़ी उन्हों की फिल बात उस वक्ती है जब लेख टंडन पहली बार छुटिया मनाने के लिए बंबई आये थे साल था सन 1940 चुकि प्रिथवी राज कपूर सहाब इनके अंकल थे तो ठहरे ये इनहीं के यहां वहां पे मित्रता हो गई राज कपूर सहाब से भी राज कपूर ले गए इने कुछ कुछी शूटिंग्स दिखाने के लिए को काम देखकर लेख टंडन इतने मंत्र मुग्ध हुए कि मन बना लिया कि अब तो फिल्मों में ही आऊंगा तकलीफ यह थी कि इनके पिदाजी चाहते थे कि यह सिविल इंजिनियर बने इन्होंने सारे एक्जाम्स बहुत अच्छ इनके अंकल प्रिस्वी राज कपूर सहाब ने इनसे कहा कि चलो तुम प्रिस्वी थेटर जोइन कर लो लेकिन इनके वालत सहाब अड़ गए कहा कि पहले ग्राजुशन पूरी होगी और उसके बाद थेटर वेटर का काम होगा ग्राजुशन के बाद प्रिस्वी राज कप इसमें ये बतौर असिस्टेंट कैमरामेंट काम करते रहे आखर वही हुआ है जिसका मुझे डर्द था जो मैं चाहता था ना हो लेकिन जानता था होकर रहेगा इंसान ना जाले कि उस अपनों के संसार में रहना पसंद करता और सपनों के हस्ती ही क्या पानी के बुलबुले जो जरा सी टेस्ट लगने पर तूट तूट जाएं लेकिन आगे जाकर लेक टंडन साहब ने प्रित्वी राजकपूर से कहा कि पापा जी मुझे कैमरामेंट नहीं बनना मुझे डिरेक्टर बनना है राजकपूर सहाब ने इनकी मदद की और नहीं ले गए बहुत सारे अलग-अलग डिरेक्टर्स के पास अंत में राजकपूर सहाब से इन्होंने गुजारिश की कि क्यों नहीं राज साहब आप मुझे अपने ही गुरू के बास ले जाओ राजकपूर ने इन्हें बतौर असिस्टन लगवा दिया महान डिरेक्टर केदार शर्मा के यहाँ वही केदार शर्मा जिनसे राजकपूर ने फिल्मेकिंग सीखी थी और जिन्होंने राजकपूर को पहला ब्रेक भी दिया था बहुत सारी फिल्मों में ये बतौर असिस्टन डिरेक्टर काम करते रहे और उसके बाद आई फिल्म प्रोफेसर इस फिल्म को इन्होंने डिरेक्ट किया फिर शमी कपूर के साथ एक और फिल्म की प्रिंस जिसे गाने बड़े मकूल हुए शंकर जैकिशन से इनकी खासी दोस्ती थी क्योंकि शंकर जैकिशन भी प्रिंस फियेटर में काम करते थे और लेक टंडन ने भी कुछ वक्त प्रिंस फियेटर में बिताया था इन्होंने फिल्में बनाई जुग्गे आस्मा, आमरपाली, जहां प्यार मिले, दुल्हन वही जो पियामन भाए और इनका एक अच्छा खासा नाम बन गया धीरे धीरे इन्होंने फिल्मों का रुख छोड़ा, टीवी सीरियल्स की तरफ रुख किया इन्होंने बनाया सीरियल दिल दरिया, जिसमें एक ऐसे लड़के को कास्ट किया, जिसके बाल बहुत लंबे थे उस लड़के से इन्होंने कहा कि अगर तो अपने बाल कटवा ले, तो मैं तुझे हीरो बना दूँगा लड़के ने कहा कि अगर बाल कटवाने के बाद भी हीरो नहीं बनाया तो इन्होंने कहा कि वो देखा जाएगा उस लड़के ने बाल कटवाए उसे हीरो बनाया गया और ऐसा हीरो बनाया कि सिर्फ दिल दरिया में ही नहीं दूसरा केबल में भी वो नजर आया और कदनल कपूर के सीरियल फौजी में भी यहां हम बात कर रहे हैं सुपरस्टार शारुखान की शारुखान को ब्रेक देने वाले डिरेक्टर लेख टंडन बहुत बर्सों के बाद जब लेख टंडन सहाब ने सीरियल बनाने बंद कर दिये फिल्म में बनाने भी बंद कर दी तब शारुखान ने इने बतौर एक्टर इंट्रिड्यूस किया फिल्म का नाम था स्वदेज उसके बाद रंग दिबसंती, चेन नई एक्स्प्रेस, चार फटिया छोखरे इन सब फिल्मों में यह बतौर एक्टर नजर आए इनके भाई रहे योग राज चंडन जिन्होंने उर्दू में बहुत से नाटक लिखे लेक टनन ने एक लंबी इनिंग्स देखी ब्लाक इन रैट फिल्मों से लेकर कलर्ड फिल्म्स तक राज कपूर से लेकर शारुखान तक का स्टार्डम इनोंने देखा बड़े बड़े अक्टर्स को इनोंने डिरेट किया लेकिन जीवन के अंत में यह उस परिवार से दूर हो गए जिस परिवार ने सबसे बड़ा मौका दिया था कपूर खांदान से रेक टनन इसलिए दूर हुए क्योंकि यह फिल्म बनाना चाहते थे डब्बू जी को लेकर मतलब रंधीर कपूर को लेकर पर कुछ कारणों की वज़े से यह फिल्म पूरी ना कर सके और कपूर खांदान से इनका मन मुटाब हो गया इस बात का इने गहरा दुख रहा पर इससे पहले यह मन मुटाब दूर होता सभी दिगज एक एक करके दुनिया चोड़ चल बसे पित्वी राज कपूर राज कपूर शमी कपूर और 15 अक्टूबर सन 2017 वो तारीख वन कराई जिसने इस बड़ ही अनोके डिरेक्टर को इस से उठा लिया लेख टंडन सहाब जैसे ना कोई था और ना ही कोई होगा महान प्रतिबाहों के जीवन के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करें पीपल अन हिस्ट्री